दोस्तों, Sushant Singh Rajput की मौत को किसी भी एंगल से देखा जा रहा है तो उनके मौत का तार सीधे disha salian से जुड़ता हुआ दिख रहा है। लेकिन हम आपको इस वीडियो में एक ऐसी जानकारी देंगे जिसको देखकर और जिसको सुनकर वाकई आप अचंभित हो जाएंगे। जी हां, disha salian से Sushant Singh Rajput की बातें हुई हैं। उनके मौत के कुछ समय पहले whatsapp chat के जरिए दोनों के बीच बातें हुई है। आखिर वो क्या बातें हुई है, आज पूरा का पूरा लीक होने वाला है। जी हां, आप पूरा वीडियो देखिए कि किस तरीके से disha salian और Sushant Singh Rajput के बीच बातें हुई है और वो लीक हो गया है। कई अहम बातें दोनों के बीच हुई है जो कि सुशांत की मौत, disha salian की मौत के तार को जो जोड़ा जा रहा था, कहीं ना कहीं इस पूरे मामले में एक बड़ा खुलासा होने वाला है। जी हां, एक नया मोड़ आने वाला है। जिस तरीके से लगातार लोग दावा कर रहे थे कि Sushant Singh Rajput और disha salian की मौत की जो गुत्थी है दोनों का एक ही है और हत्यारा एक ही है। अब उनके व्हाट्सएप चेक के जरिए चैट के जरिए एक बड़ी खबर सामने आ रही है, एक बड़ा सबूत सामने आया है, एक बड़ा खुलासा हो गया है। जी हां, आप देख सकते हैं कि whatsapp chat में Sushant Singh Rajput और disha salian के बीच बातें हुई है। ये सुशांत के मोबाइल से लिया गया स्क्रीनशॉट है। आप यहां पर देख सकते हैं कि Sushant Singh Rajput और disha salian के बीच कॉमर्शियल बातें हुई है। इस चैट में जिक्र है कि Sushant Singh Rajput से disha salian एक कंपनी के बारे में बात करती है जो कि एक ऑयल की कंपनी है। उसके विज्ञापन को लेकर Sushant Singh Rajput को वो ब्रांड एम्बेसडर बनाना चाहती है, जिसके लिए वो कंपनी सुशांत को 60 लाख रुपए तक पे कर सकती है। ऐसे में Sushant Singh Rajput राजी हो जाते हैं। सुशांत की मौत के कुछ समय पहले ये बातें हुई और Sushant Singh Rajput इस चैट के जरिए बेहद ही खुश नजर आ रहे हैं। जी हां, और साफ तौर से देखा जा सकता है कि Sushant Singh Rajput काम भी कर रहे थे, वो मेंटली फिट भी थे और ऐड करने के लिए भी वो तैयार हो गए। यानी कि सुशांत के बारे में जो ये बातें की जा रही है कि वो डिप्रेशन में थे, वो कई महीनों से डिप्रेशन में थे, यानी कि ये पूरी के पूरी खबरें गलत है, पूरा का पूरा सबूत गलत है और पूरा का पूरा आरोप गलत है जो Sushant Singh Rajput के खिलाफ दिए जा रहे हैं, rhea chakraborty के पक्ष में दिया जा रहे, दिए जा रहे हैं। यानी कि साफ है कि Sushant Singh Rajput की मौत आत्महत्या की वजह से नहीं हुई है, वो डिप्रेशन में नहीं थे, वो काम भी करना चाहते थे, काम भी कर रहे थे, वो डीलिंग भी कर रहे थे, तमाम चीज़ें कर रहे थे। दूसरी कड़ी इसमें यह है कि disha salian के पिता ने कहा है कि Sushant Singh Rajput और disha salian के बीच कोई भी घनिष्ठ संबंध नहीं था, घनिष्ठ दोस्ती नहीं थी, लेकिन चैटिंग के जरिए यह पता चलता है कि कमर्शियल बातें उनसे होती थी, क्योंकि Sushant Singh Rajput के वो पूर्व मैनेजर थी और लगातार वो मैनेजमेंट करती थी। जो जो चीज़ें होती थी Sushant Singh Rajput को वो बताती थी और उनसे जोड़ने के लिए काम करती थी। दोस्तों, आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि Sushant Singh Rajput से जुड़ी जो खबरें हैं, Sushant Singh Rajput से जुड़े जो सच है, पूरी दुनिया के सामने आ सके। इस वीडियो को लाइक कीजिए, आगे के अपडेट के लिए चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। नमस्कार।